नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel newideasyt में। बेसिकली जो ये क्लास है आज की, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि 100% आपके एग्ज़ाम में इस वीडियो से क्वेश्चन आने वाला है, उसमें कोई शक नहीं है। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट ध्यानपूर्वक देखिएगा। सो लेट्स स्टार्ट। हालांकि जो ये क्लास है ये काफ़ी लंबी होने वाली थी, बट मेरी तबीयत सही नहीं है तो मैं आप लोगों को जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जिन्हें आपको कतई मिस नहीं करना है वो आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। साथ ही 3 से 4 लॉन्ग क्वेश्चंस भी हैं जो मैं आपके साथ में इस क्लास में डिस्कस करने वाला हूं। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले आपसे पूछ सकता है कि जो python लैंग्वेज है ये एक्चुअल में क्या है, इसके क्या फीचर्स हैं और इसका क्या हिस्ट्री है, क्या इतिहास है। तो आ, इसका सिंपल सा आंसर है कि जो python है ये एक हाई लेवल इंटरप्रिटेटेड इंटरैक्टिव और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। बेसिकली जो ये आपकी फर्स्ट लाइन है इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है ट्रू फॉल्स में, और आपसे बोलेगा कि python एक high level interpreted interactive, interactive object oriented and statically typed scripting language है, तो आपको करना है फॉल्स। क्यों? क्योंकि जो python है सबसे पहला तो ये हाई लेवल है। नंबर दो, जो इसका कोड होता है उसे हम लोग इंटरप्रिटेट कराते हैं। हालांकि जो python लैंग्वेज है ये कंपाइल और इंटरप्रिटेटेड दोनों है, बट हम लोग इसमें जो इंटरप्रिटेटेड होती है उसको रेफरेंस करते हैं, उसको प्रेफरेंस देते हैं। साथ ही जो python है ये इंटरैक्टिव भी है और ये उप्स के कॉन्सेप्ट को फॉलो करती है। इसके अलावा ये स्टैटिकली नहीं होती है बल्कि ये होती है डायनेमिकली। अब बात ये आती है कि डायनेमिकली का मतलब क्या होता है। मतलब ये है कि अगर आप लोगों ने python में जब वेरिएबल क्रिएट करते हैं तो आप उस वेरिएबल का नाम लिखते समय, उसको डिक्लेयर करते समय आप ये नहीं लिखते हो कि जो वेरिएबल आप बना रहे हो वो किस टाइप की वैल्यू को कंटेन करेगा। बेसिकली ऐसी लैंग्वेज जिसमें आप लोगों को वेरिएबल बनाते समय डेटा टाइप डिक्लेयर नहीं करना पड़ता है तो आप उसे डायनेमिकली टाइप्ड लैंग्वेज बोल सकते हो। बेसिकली जो डेटा, जो डायनेमिकली टाइप्ड लैंग्वेज होती हैं उसमें जो डेटा का निर्धारण हो, होता है, जो डेटा का डिसाइड होता है डेटा टाइप का, वो एग्जीक्यूशन के दौरान होता है जब वो प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा होता है। जबकि अन्य भाषाएं पंक्चुएशन का उपयोग करती हैं, python में कम सिंटैक्टिक कंस्ट्रक्शंस हैं। python को Mac, Windows, Linux, Raspberry Pi आदि जैसे विभिन्न प्लेटफॉर्म के साथ अत्यधिक रीडेबल और कॉम्पिटेबल होने के लिए डिज़ाइन किया गया है। आप लोगों ने python पढ़ा ही होगा तो उसमें जो प्रोग्राम्स होते हैं काफ़ी छोटे हैं, जो उसका कोड है वो रीडेबल होता है और वो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स भी नहीं होता है।
ठीक है, तो ये हो गया python के बारे में बेसिक जानकारी। बेसिकली अगर आपसे पूछे कि आप इसकी हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा बताइए, तो आप लिख सकते हो कि जो python है इसे 1989 में गीडो वैन रॉसम के द्वारा डेवलप किया गया था और जो python का पहला रिलीज़ है वो 1991 में किया गया। साथ ही python का सबसे लेटेस्ट जो वर्जन है वो python 3 है। तो आप इतना लिख सकते हो। देन बात आती है कि जो python लैंग्वेज है इसके क्या-क्या फीचर्स हैं। तो सबसे पहला, python एक इंटरप्रिटेटेड लैंग्वेज है, इसीलिए सी जैसी लैंग्वेजेस के विपरीत इसे एग्जीक्यूशन से पहले कंपाइल करने की नीड नहीं होती है। नंबर दो, python डायनेमिकली टाइप्ड है, इसीलिए डेटा टाइप के साथ एक वेरिएबल डिक्लेयर करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। python इंटरप्रेटर वेरिएबल के मान के आधार पर डेटा प्रकार की डेटा प्रकार को आइडेंटिफाई कर लेता है। नेक्स्ट, python एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पैराडिग्म को, को फॉलो करती है, जिसमें एक्सेस स्पेसिफायर होने के अपवाद हैं। एक्सेस स्पेसिफायर यानी कि पब्लिक और प्राइवेट कीवर्ड के अलावा python में क्लासेस, इनहेरिटेंस और अन्य जो जनरल ऊप्स कॉन्सेप्ट होते हैं वो अवेलेबल होते हैं। बेसिकली अगर आपसे पूछे कि जो python है क्या वो पब्लिक और प्राइवेट कॉन्सेप्ट को फॉलो करता है, तो आपको आंसर टिक करना है फॉल्स, क्योंकि जो python है वो ऑफिशियली रूप से पब्लिक और प्राइवेट जो वेरिएबल्स होते हैं उसको सपोर्ट नहीं करता है। हालांकि ये एक ऊप्स कॉन्सेप्ट का ही फीचर होता है, बट python नहीं मानता है। नेक्स्ट, python एक क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज है, यानी कि विंडोज सिस्टम पर लिखा गया एक python का प्रोग्राम लिनक्स सिस्टम पर भी आसानी से चल सकता है, उसमें कोई भी बदलाव, कोई भी मॉडिफिकेशन की नीड नहीं होती है। अगला दिया गया है python एक जनरल पर्पस लैंग्वेज है। इसका मतलब ये है कि आप python की हेल्प से डिफरेंट टाइप के सॉफ्टवेयर डेवलप कर सकते हो, चाहे वो आपका डेस्कटॉप एप्लीकेशन हो या कोई गेम एप्लीकेशन हो, तो आप ऐसा कर सकते हो। अगला पॉइंट आता है नमपाई, जो कि इंपॉर्टेंट है। आपसे बोलेगा कि नमपाई को डिफाइन करिए, तो नमपाई का मतलब न्यूमेरिकल python है। ध्यान दीजिएगा, मैं आप लोगों को यहाँ पर स्पीड में पढ़ा रहा हूँ क्योंकि आपके पास टाइम कम है और मैं ये सारी चीज़ें आप लोगों को पहले से ही चैप्टर वाइज वीडियोस में बिल्कुल पूरी व्याख्या के साथ में समझा चुका हूँ। तो जो नमपाई है इसका फुल फॉर्म न्यूमेरिकल python होता है। यह python के साथ डेटा एनालिसिस और साइंटिफिक कंप्यूटिंग के लिए एक open source cross platform package है, जिसे 2005, 2005 में ट्रेविस ओलिफेंट के द्वारा बनाया गया था। आपसे पूछ सकता है एमसीक्यू में कि जो नमपाई है इसे किसके द्वारा और कब बनाया गया, यानी कि एमसीक्यू में आ सकता है, तो आपको ये सन और जो इनके डेवलपर हैं वो आपको याद रखना है। बेसिकली जो नमपाई पैकेज है ये सी लैंग्वेज में लिखा गया है और जो सी लैंग्वेज है इसे 1972 में डेनिस रिची के द्वारा डेवलप किया गया था। अगला है नमपाई का उपयोग एरे पर मैथमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशन करने के लिए भी करते हैं। एरे python लिस्ट की तुलना में फास्ट है। बेसिकली आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है कि जो नमपाई एरे होता है और लिस्ट है, इसमें एक्चुअल में क्या डिफरेंसेस होते हैं, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इनमें जो डिफरेंस है उसको आप तैयार कर लीजिएगा। साथ ही जो एरे होता है ये लिस्ट से फास्ट होता है। क्यों, इसका रीज़न क्या है? इसके पीछे कई रीज़न हैं, बट उनमें से एक रीज़न ये भी हो सकता है कि जो लिस्ट है इसमें आप मिक्स जो वैल्यूज़ होती हैं उसको आप रख सकते हो। मान लीजिए आपने कोई लिस्ट क्रिएट किया, ठीक है, लिस्ट का नाम है मान लीजिए लिस्ट टू, ठीक है, और इस लिस्ट के अंदर आपने कुछ एलिमेंट रखे हैं, कुछ एलिमेंट फ्लोट टाइप के हैं, कुछ स्ट्रिंग टाइप के हैं, कुछ इंटीजर टाइप के हैं, तो ऐसा आप लिस्ट में कर सकते हो। बट जो एरे है वो बोलता है कि भैया जब मैं जब आप एरे क्रिएट कीजिए तो मैं एक ही प्रकार की जो वैल्यूज़ हैं उसको होल्ड कर सकता हूँ, उसके अलावा अदर टाइप की जो वैल्यूज़ हैं वो अलाउ नहीं है। यानी कि आप एरे में एक ही डेटा टाइप की वैल्यू को स्टोर करवा सकते हैं। तो जो एरे होता है वो लिस्ट की तुलना में फास्ट होता है और इसमें इन एरे के साथ काम करने के लिए फंक्शंस हैं। नमपाई का उपयोग करने के लिए इसे सबसे पहले इंस्टॉल करना होगा। कहने का मतलब ये है कि अगर आप लोगों ने अपने कंप्यूटर में python को इंस्टॉल कर लिया है तो इस केस में अगर आप नमपाई का यूज़ करना चाहते हैं तो नमपाई का फ़ायदा लेने के लिए आपको अपने कंप्यूटर में नमपाई भी इंस्टॉल करना होगा और उसके लिए आप लोगों को ये कमांड लिखनी होगी पिप इंस्टॉल नमपाई, जो कि आपसे पूछ सकता है कि अगर यूज़र को अपने कंप्यूटर में <coughs> अगर यूज़र को अपने कंप्यूटर में नमपाई पैकेज इंस्टॉल करना है तो उस केस में क्या कमांड लिखी जाएगी, तो आपको ध्यान रखना है पिप इंस्टॉल नमपाई। ये कमांड होती है जिसकी हेल्प से आप अपने कंप्यूटर में नमपाई इंस्टॉल करते हो और आपको पिप का फुल फॉर्म कमेंट करना है। अगला आता है नमपाई डॉट एरे। आपसे पूछ सकता है कि अगर आपको एरे क्रिएट करना है तो आप कैसे करेंगे, उसका क्या रूटीन है। तो एरे को क्रिएट करने के लिए आपको कई सारे मेथड मिल जाते हैं, कई सारे रूटीन हैं, बट हमने उनमें से किसी एक को लिया है और वो है एरे। कि अगर आपको एरे मेथड की हेल्प से नमपाई एरे क्रिएट करना है, ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, तो आप कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में नमपाई इंस्टॉल करना होगा। देन आपको नमपाई मॉड्यूल को अपने प्रोग्राम में इंपोर्ट कराना होगा। तो हमने क्या किया, लिख दिया इंपोर्ट numpy as np, यानी कि जब भी मुझे numpy लिखना होगा तो मैंने उसका नाम रख दिया है छोटा सा, जिसको बोलते हैं घर का नाम, तो हमने नाम रख दिया है np। तो जब भी मैं np लिखूंगा तो उसका मतलब ये है कि मैं numpy को बुला रहा हूँ। ये घर का नाम है और ये स्कूल का नाम है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिखा A double R. A double R क्या है? ए डबल आर एरे का नाम है जिसमें वो एलिमेंट स्टोर होंगे, ठीक है। A double R equal N P यानी कि मॉड्यूल का नाम, यानी कि नमपाई डॉट एरे। एरे क्या है? एरे मेथड है। देन इसके बाद हमने यहाँ पर एक लिस्ट पास कर दी है जिसके अंदर same data type and that is integer type की वैल्यूज़ हैं, लाइक 10, 15, 20, 25, 30। ये क्या हैं? ये सभी के सभी एक ही प्रकार की वैल्यू हैं। देन इस स्टेटमेंट के एग्जीक्यूट होते ही क्या होगा, एक एरे क्रिएट हो जाएगा जिसमें ये एलिमेंट स्टोर हो जाएंगे। अब बात ये आती है कि अगर आपको एरे के अंदर, एरे के अंदर के सारे एलिमेंट प्रिंट करवाना है तो आप कैसे करवाएंगे? तो सिंपली आपको लिखना होगा एरे का नाम। तो हमने यहाँ पर लिखा प्रिंट और यहाँ पर एक छोटा सा दे दिया हमने मैसेज एरेस एलिमेंट इक्वल, और यहाँ पर हमने ए डबल आर इस एरे को प्रिंट करवा दिया। तो इससे क्या होगा, ये सारे एलिमेंट इस सीक्वेंस में प्रिंट हो जाएंगे। ध्यान दीजिएगा एक बात और कि जो एरेज होते हैं, सबसे पहला पॉइंट कि एरे के अंदर आप सेम डेटा टाइप की वैल्यू को ही कंटेन कर सकते हो। नंबर दो, जो एरे के एलिमेंट होते हैं उसकी इंडेक्सिंग जीरो से शुरू होती है। आपसे पूछ सकता है ट्रू फॉल्स में कि क्या एरे की इंडेक्सिंग जीरो से शुरू होती है, तो आपका आंसर आएगा जी हाँ, इंडेक्सिंग जीरो से शुरू होती है। साथ ही आप एरे के एलिमेंट को उसके इंडेक्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। देन आपको कैसे पता चलेगा कि जो ये ए डबल आर नाम का वेरिएबल है, ऑब्जेक्ट है, इसका टाइप कैसा है, वाकई में ये एरे है या फिर नहीं। तो आपने क्या किया, टाइप मेथड का यूज़ किया और इसके अंदर इस ऑब्जेक्ट को पास कर दिया and that is A double R. जब ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा तो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा नमपाई एन डी एरे। इसका मतलब क्या है, जो आपके पास ए डबल आर है इसमें जो वैल्यूज़ हैं वो एरे टाइप की हैं। तो ये कंप्लीट क्वेश्चन था, आपसे पूछेगा कि नमपाई क्या होता है, यानी कि नमपाई को डिफाइन कीजिए, साथ ही आप एरे कैसे क्रिएट करे, एरे कैसे क्रिएट करे, करोगे इसका एग्जाम्पल दीजिए। तो आप इतना लिख दीजिएगा। अगला आता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फ्लो चार्ट। इस बार फ्लो चार्ट आने की पूरी उम्मीद है, तो आप फ्लो चार्ट को प्रिपेयर कर लीजिएगा। तो बेसिकली फ्लो चार्ट होता क्या है, तो किसी प्रोग्राम के लॉजिक सीक्वेंस को लिखने या बनाने के लिए एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, जिसे हम बोलते हैं क्या, फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट में हम किसी भी प्रोग्राम को सॉल्व करने के लिए पहले से डिफाइन की गई शेप का यूज़ करते हैं और अलग-अलग शेप का अलग-अलग रोल होता है, अलग-अलग मीनिंग होता है। बेसिकली जो एल्गोरिदम होता है वो किसी भी प्रॉब्लम का जो भी आप स्टेप बाय स्टेप निर्देश लिखते हो उसको हम बोलते हैं एल्गोरिदम। तो आप लोगों को यहाँ पर सिंबल दिए गए हैं। सबसे पहला है ओवल शेप। तो जो ओवल शेप है इससे हम लोग क्या करते हैं, फ्लो चार्ट को स्टार्ट या फिर एंड करते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, या आप बोल सकते हो स्टार्ट और स्टॉप या बिगिन और एंड। अगला आता है प्रोसेसिंग बॉक्स। तो जब भी आपके पास कुछ ऐसा स्टेटमेंट हो जिसमें प्रोसेस की बात हो तो आप इस प्रोसेसिंग बॉक्स का यूज़ करते हो। साथ ही अगर आप लोगों को यूजर से कुछ इनपुट लेना है या फिर आउटपुट को शो करना है तो आप इस इनपुट आउटपुट बॉक्स का यूज़ करते हो। वहीं अगर बात आ जाए डिसीजन की, निर्णय लेने की, यानी कि कंडीशन की, तो उस केस में आप लोग यहाँ पर जो ब्रांचिंग स्टेटमेंट है, जो ब्रांचिंग शेप है, जिसको हम बोलते हैं डायमंड शेप, इसका यूज़ करते हो। अगला है जो फ्लो चार्ट का जो फ्लो है उसको दिखाने के लिए हम लोग left right up down in arrows का यूज़ करते हैं। तो आप इन सिंबल्स को अपने जहन में उतार लीजिए क्योंकि ये आने की पूरी उम्मीद है। अगला आता है कि कुछ पॉइंट्स के बारे में कि जो python है उसे आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो एक वेबसाइट है python की, python डॉट ओ आर जी। इस वेबसाइट पर जाकर आप python को डाउनलोड कर सकते हो। बेसिकली ये एक python सॉफ्टवेयर फाउंडेशन है। नेक्स्ट, जो इंडेंटेशन होता है, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, आपसे पूछ सकता है कि इंडेंटेशन के बारे में थोड़ा बहुत लिखिए, यानी कि शॉर्ट नोट आ सकता है। तो indentation refers to the spaces at the beginning of a code line. Code line के स्टार्टिंग में जो वाइट स्पेस होता है उसको हम बोलते हैं क्या, इंडेंट। यहाँ पर लिखा गया है a block is a combination of all these statement. Basically जब भी आपके पास कई सारे स्टेटमेंट होते हैं तो उनको कंबाइन करने के लिए, उनको ग्रुप करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक ब्लॉक डिफाइन करते हैं। अगर आप लोगों ने सी लैंग्वेज या फिर जावा या जावा स्क्रिप्ट पढ़ी होगी तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि अगर आपको स्टेटमेंट का ब्लॉक डिफाइन करना है तो आप यूज़ करते हो कर्ली ब्रैकेट का। मान लीजिए आपके पास तीन स्टेटमेंट हैं, इन्हें आपको ग्रुप करना है तो आप सी।
जावा, जावा स्क्रिप्ट में यूज़ करते हो किसका, कर्ली ब्रेसेस का। बट जो python है ये बोलता है कि भैया आप कर्ली ब्रेसेस ना लगाओ, सिर्फ स्पेस दे दीजिए आप। तो जो स्पेस आप देते हैं स्टार्टिंग में उसको हम बोलते हैं इंडेंटेशन। मैं आपको देता हूं एग्जाम्पल ताकि आपको और क्लियर हो जाए और आप एग्जाम में अच्छा खासा लपेट पाएँ। तो python मैंने एंटर किया और यहाँ पर देखिए I D L E open हो चुकी है और इसका हम लोग स्क्रिप्ट मोड ओपन करते हैं। तो फाइल पे जाएंगे और नई फाइल क्रिएट करेंगे। मान लीजिए आपको चेक करना है कि नंबर ऑड है या फिर इवन है, तो आप कैसे करेंगे? तो जाहिर सी बात है सबसे पहले जो नंबर आपको चेक करना है कि वो ऑड है या फिर इवन है, वो नंबर आपको पता होना चाहिए। तो हमने यहाँ पर बनाया वेरिएबल, नाम रखा नम इक्वल, ठीक है। इसके बाद इंट मेथड और ब्रैकेट के अंदर हमने यहाँ पर इनपुट लिखा। इनपुट क्या है, मेथड है। और हमने पूछा कि भैया जो नंबर आपको चेक करना है वो नंबर इंटर कीजिए। तो मैंने लिखा यहाँ पर <clears throat> enter any number, sorry enter any number, enter one minute, enter any number. तो इसके, इस लाइन के एग्जीक्यूट होने से क्या होगा, नम के अंदर एक वैल्यू आ जाएगी। अब बारी है कि हम चेक कर पाएँ कि वो नंबर ऑड है या फिर इवन है। तो हमने यहाँ पर लिखा इफ़ और हमने लिखा कि अगर नम में आप दो से डिवाइड करते हैं और आपको मिलता है ज़ीरो, तो इसका मतलब ये है कि वो नंबर क्या है, इवन है, ठीक है। अब चूंकि जब ये कंडीशन सही होनी चाहिए तो इस इफ़ की बॉडी के स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हों तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ब्लॉक डिफाइन करना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, लगाया कॉलन, देन इसके बाद हमने एंटर की हिट की। तो एंटर की हिट करते ही क्या होगा, आप देखेंगे कि इसने स्टार्टिंग से कुछ स्पेस छोड़ दिया है, कर्सर यहाँ से आ रहा है। तो जो ये आपको स्पेस दिख रहा है इसको हम बोलते हैं इंडेंट। बेसिकली जो स्पेस होता है वो ब्लॉक को डिफाइन करता है, ठीक है। तो मैं यहाँ प्रिंट कर देता हूँ, प्रिंट, और इसके बाद ध्यान दीजिएगा अगर आपके पास एक से अधिक स्टेटमेंट हैं तो जो स्पेस है स्टार्टिंग से वो इक्वल होना चाहिए। ये नहीं कि आपने किसी में चार स्पेस और किसी में पांच स्पेस दे दिया है, ऐसा नहीं है, स्पेस इक्वल होने चाहिए स्टार्टिंग से। तो हमने यहाँ पर प्रिंट करा दिया कि भैया जो आपने नंबर इंटर किया था नंबर इज़ इवन, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है तो आपको आना है एल्स की बॉडी में और यहाँ से प्रिंट कर देना है कि जो आपने नंबर दिया था वो एक ऑड नंबर है। तो number is, number is odd, ठीक है।
तो अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई साहब एल्स की बॉडी में कौन सा स्टेटमेंट है, तो आप बोलोगे कि भैया जो ये स्टेटमेंट है ये एल्स का है और ये स्टेटमेंट किसका है, इफ़ का है। बट अगर मैं यहाँ पर कोई और स्टेटमेंट लिखता हूँ, लाइक इसको मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी, और इसके बाद हमने कर दिया कंट्रोल we, और मैं यहाँ कर देता हूँ कुछ लाइक कुछ भी प्रिंट कर देता हूँ, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, ये दोनों ही स्टेटमेंट एल्स की बॉडी में आएंगे। बट अगर मैं यहाँ से इस स्पेस को रिमूव कर दूं तो जो प्रिंट है वो इसकी बॉडी में तो है, बट जो ये स्टेटमेंट है ये एल्स की बॉडी में नहीं है। बट अगर मैं यहाँ से स्पेस दे दूँ इक्वल में तो ये भी इसी बॉडी का हिस्सा बन जाएगा। तो ये होता है इंडेंटेशन। <clears throat> अगला आता है और वो है point, comments start with a hash and Python will ignore them. जो python में कमेंट्स होती हैं वो हैश सिंबल से शुरू होती हैं, तो ये आपको याद रखना है। और जो भी कमेंट्स होती हैं वो python इग्नोर कर देता है। Next, instructions written in the source code for execution are called statement. आप लोगों को यहाँ पर एक प्रोग्राम दिख रहा है, इस प्रोग्राम में हमने जो भी ये लिखे इंस्ट्रक्शन, इसको हम बोलते हैं क्या, इनको बोलते हैं स्टेटमेंट, ठीक है। अगला पॉइंट है, keywords in Python are reserved that can not be used as a variable name, function name और एनी अदर आइडेंटिफायर। जो python में कीवर्ड हैं वो एक रिजर्व वर्ड होते हैं जिनका यूज़ आप वेरिएबल नेम के लिए, फंक्शन नेम के लिए या फिर अदर टाइप के आइडेंटिफायर को क्रिएट करने में यूज़ नहीं कर सकते हो। बट यहाँ पर भी एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि जो भी आपके डेटा टाइप वाले कीवर्ड होते हैं उसका यूज़ आप एज आ वेरिएबल नेम कर सकते हो। मैं आपको अभी लाइव एग्जांपल देता हूँ। अगर आपको ये चेक करना है कि python में कौन-कौन से कीवर्ड हैं तो आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले अपने प्रोग्राम में इंपोर्ट कराएंगे कीवर्ड मॉड्यूल को। तो कीवर्ड, देन इसके बाद आप लिखेंगे प्रिंट और ब्रैकेट के अंदर कीवर्ड, कीवर्ड, ठीक है, कीवर्ड डॉट कीवर्ड की लिस्ट। मैंने एंटर की, वन मिनट, इसको हमने किया रन, वन मिनट, इसको करता हूँ रन, ओके। और आपको बताना है कि जो python की फाइल होती हैं उसे हम किस एक्सटेंशन के साथ में सेव करते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पार्ट वन में आ सकता है। तो आपने देखा कि हमने जैसे ही ये दो स्टेटमेंट लिखे, यहाँ पर सारे के सारे कीवर्ड आ चुके हैं। एक बात और कि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए कि भाई साहब python में कितने कीवर्ड होते हैं, तो आपको आंसर टिक करना है थर्टी थ्री। python में थर्टी थ्री कीवर्ड होते हैं, ध्यान दीजिएगा आप। और साथ ही इसमें भी फॉल्स, नन और ट्रू, ये तीन ऐसे प्राणी हैं जिनका पहला लेटर, जिनका पहला कैरेक्टर कैपिटल लेटर में होता है। इसके अलावा सारे ही कीवर्ड स्मॉल लेटर में होते हैं। आपसे पूछता है एमसीक्यू में कि python में सभी कीवर्ड स्मॉल लेटर में होते हैं, तो आपको आंसर टिक करना है फॉल्स। क्यों? क्योंकि तीन कीवर्ड ऐसे हैं जिनका पहला लेटर कैपिटल में है, तो सारे स्मॉल में कैसे हो जाएंगे, तो आपको फॉल्स टिक करना है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये आपके होते हैं कीवर्ड जिनकी संख्या 33 होती है। अगला आता है पॉइंट, वो है Python allow programming in object oriented and procedural paradigm. मतलब क्या है कि जो python है ये ऊप्स के कॉन्सेप्ट को फॉलो तो करती ही है, साथ ही आप इसका प्रोग्राम प्रोसीजरल कॉन्सेप्ट में भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट, जो वेरिएबल होता है वो या तो लेटर से शुरू होगा या तो अंडर स्कोर से शुरू होगा। जो वेरिएबल का नाम है उसमें स्पेस अलाउ नहीं होता है, साथ ही वो नम, वो नंबर से भी शुरुआत स्टार्टिंग नहीं होती है। मान लीजिए हमने लिख दिया यहाँ पर वन राम, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इनवैलिड। क्यों? क्योंकि वेरिएबल की स्टार्टिंग नंबर से हो रही है, जबकि वेरिएबल की स्टार्टिंग या तो लेटर से होगी यानी कि ए बी सी डी से होगी, या तो अंडर स्कोर से होगी। इसके अलावा अगर किसी अन्य स्पेशल लेटर से या फिर नंबर से स्टार्टिंग हो रही है तो वो एक इनवैलिड माना जाएगा वेरिएबल। नेक्स्ट, अगर आप लोगों को एक ही लाइन में मल्टीपल वेरिएबल को मल्टीपल वैल्यू असाइन करना है तो आप ऐसा कर सकते हो python में। यानी कि आपने क्या किया, लिखा x comma y comma z, ये क्या है, तीन वेरिएबल हैं और आपने अलग अलग वेरिएबल को वैल्यू असाइन कर दी। तो इस केस में क्या होगा, x में आ जाएगा ऑरेंज, y में आ जाएगा बनाना, z में आ जाएगा चेरी। ठीक है, तो आप ऐसा कर सकते हो। Next, to concatenate or combine two string you can use the plus operator. यानी कि अगर आपको दो स्ट्रिंग को कंबाइन करना है तो आप प्लस ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हो। अगर आपको स्ट्रिंग रिपीट करना है तो आप लोग मल्टीप्लाई वाला साइन, जिसको हम बोलते हैं एस्टरिस्क, उसका यूज़ कर सकते हो, यानी कि इसका। ठीक है, Boolean represents one of two values. जो बुलियन वैल्यू होती हैं वो ट्रू और फॉल्स, ये दो वैल्यू होती हैं। साथ ही आपसे पूछ सकता है कि python में डेटा टाइप क्या है, समझाइए, जो कि पार्ट टू में आ सकता है। नेक्स्ट, जो लिस्ट के जो लिस्ट के जो लिस्ट होती है इसमें आप मल्टीपल आइटम स्टोर कर सकते हो एक ही वेरिएबल में। और लिस्ट की जो इंडेक्सिंग है, जो पहला एलिमेंट होता है, पहला आइटम होता है, उसका इंडेक्स जीरो से शुरू होता है और एरे में भी जो इंडेक्सिंग है वो जीरो से शुरू होती है। बेसिकली आपसे पूछ सकता है कि नेगेटिव इंडेक्सिंग को समझाइए, तो ये आपको पता होना चाहिए, इसको आप तैयार कर लीजिए, आ सकता है। नेक्स्ट, जो python लैंग्वेज है इसे आप वन मिनट, हाँ, python लैंग्वेज को आप C, C plus plus, com, ActiveX, Cobra and Java, साथ ही अदर टाइप की जो लैंग्वेजेस हैं उसके साथ में इंटीग्रेट कर सकते हो। अगर आप लोगों को python में <clears throat> अगर आप लोगों को python में <clears throat> हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना है या फिर कोई स्टेटमेंट प्रिंट करना है तो आप लोग प्रिंट मेथड का यूज़ कर सकते हो। आपको ब्रैकेट के अंदर लिखना होगा उस मैसेज को जिसे आप प्रिंट करना चाहते हैं और वो एज इट इज़ प्रिंट हो जाएगा। हमने यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर लिखा था हेलो और उसके बाद python, तो यहाँ पर मिला है हेलो python. अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप महान हैं, बट अगर आप लोगों को और महान बनना है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Next, Python programming language assumes any non zero and non null value as true, यानी कि जो python है वो नॉन जीरो और नॉन नल वैल्यू को ट्रू मानता है, जबकि अगर कोई वैल्यू जीरो है या फिर नल है तो उसे वो फॉल्स की तरह ट्रीट करता है। Next, the pass statement in Python is used when a statement is required syntactically but you do not want any command or code to execute. तो ये बिल्कुल सही है। मान लीजिए आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं जिसमें आपको वहाँ पे जो होता है स्टेटमेंट वो लिखने की नीड है, यानी कि जब तक कि आप वहाँ पर स्टेटमेंट लिखेंगे नहीं तब तक कि आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो इस केस में अगर आप चाहते हैं भैया मुझे इस पर्टिकुलर कोड को अभी नहीं लिखना है, तो उस केस में आप वहाँ पर पास का यूज़ कर सकते हो, तो जो आपका प्रोग्राम है वो बिल्कुल फुल्ली तरीके से एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो जो पास स्टेटमेंट है इस पे शॉर्ट नोट आपसे पूछा जा सकता है। अगला है, a complex number consist of an order pair of real floating point number denoted by A plus B J, यानी कि जो कॉम्प्लेक्स नंबर है वो ए प्लस बी जे की फॉर्म में होते हैं। Next, Python does not support a character type. जो python है इसमें आपको कैर डेटा टाइप नहीं मिलता है, जो भी होगा वो स्ट्रिंग डेटा टाइप में ही होता है। Next, Python operators in general are used to perform operation on value and variable. जो python में ऑपरेटर्स होते हैं वो किसी वैल्यू या वेरिएबल, जिसको हम बोल सकते हैं ऑपरेंड, उस पे टास्क परफॉर्म करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल, हमने लिखा फाइव और उसके बाद सेवन। अगर मैं आपसे कहूँ कि इसका आंसर क्या आएगा तो आप कहोगे भैया इसमें करना क्या है, इसको जोड़ना है कि घटाना है कि गुणा करना है, क्या करना है? तो हमने कहा लगा दिया प्लस। तो आप समझ गए कि हमें इन दोनों वैल्यूज़ को क्या करना है, सम करना है। और सम करना है ये बात कौन डिसाइड कर रहा है, तो आंसर आएगा प्लस ऑपरेटर। तो ये क्या है, ये है ऑपरेटर जो कि डिसाइड करता है कि जो वैल्यूज़ हैं, जो ऑपरेंड्स हैं, उस पर कैसा टास्क परफॉर्म करना है। और python में आप लोगों को arithmetic operator, comparison operator, logical operator, bitwise operator, assignment operator, identity operator, membership operator, ये विभिन्न प्रकार के ऑपरेटर आपको मिलते हैं। <coughs> अगला आता है टर्नरी ऑपरेटर। तो टर्नरी ऑपरेटर को हम लोग कंडीशनल एक्सप्रेशन या फिर कंडीशनल स्टेटमेंट कहते हैं। बेसिकली जो टर्नरी ऑपरेटर है ये एफ एल्स का अल्टरनेटिव है और आपको यहाँ पर एक दिया गया है सिंटैक्स। सबसे पहले आपको लिखना होता है वो स्टेटमेंट जब कंडीशन ट्रू होगी तब एग्जीक्यूट होना चाहिए। उसके बाद आप लिखते हैं इफ़ कीवर्ड। ध्यान दीजिए, कीवर्ड से याद आया कि आपके एग्जाम में पूछता है कि क्या ईवल python में कीवर्ड है, तो आपको आंसर टिक करना है फॉल्स, क्योंकि जो ईवल है ये एक मेथड है, एक स्टेटमेंट है जो कि python में मिलता है, ये कीवर्ड नहीं है। तो आप लिखेंगे इफ़ कीवर्ड, देन इसके बाद जो आपकी कंडीशन है, जो एक्सप्रेशन है वो आप लिखेंगे। देन जब ये कंडीशन या फिर एक्सप्रेशन रॉन्ग होगा तो उस केस में कौन सा स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होना चाहिए वो आप लिखते हैं एल्स कीवर्ड के बाद में। तो आप लोगों को यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है। मान लीजिए आपको चेक करना है कि दो नंबर में कौन सा नंबर बड़ा है, वो मुझे फाइंड आउट करना है। तो आपने क्या किया, सबसे पहले दो वेरिएबल क्रिएट किए, नाम रखा आपने ए और बी, और इसके बाद ए में आ जाएगा टेन, बी में आ जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। या फिर आप लोग एक लाइन में एक वेरिएबल को एक वैल्यू असाइन कर सकते हो, ऐसा भी पॉसिबल है। बट हमने क्या किया यहाँ पर, एक ही स्टेट, एक ही लाइन में दो वेरिएबल को अलग-अलग वैल्यू असाइन कर दी। देन मैंने कहा कि अगर, अगर ए की वैल्यू बी से छोटी है तो आपको प्रिंट करना है ए, नहीं तो आपको प्रिंट करना है बी। तो इस केस में क्या होगा, ए में कितना है टेन, बी में कितना है ट्वेंटी, तो जो टेन होता है वो ट्वेंटी से छोटा होता है। तो इस केस में जो इफ़ के पहले वाला पार्ट है वो एग्जीक्यूट होगा और यहाँ से टेन असाइन हो जाएगा इस मिन नाम के वेरिएबल के अंदर। देन हमने यहाँ से मिन की वैल्यू को प्रिंट कराया तो यहाँ से टेन प्रिंट हो जाएगा। नेक्स्ट, जो टपल होता है वो ऑब्जेक्ट्स का कलेक्शन होता है जिसमें एलिमेंट्स ऑर्डर्ड फॉर्म में होते हैं और टपल इम्यूटेबल होता है। जैसे कि आपका लिस्ट हो गया, डिक्शनरी हो गया, सेट हो गया, ये सभी के सभी म्यूटेबल होते हैं, जबकि जो टपल है ये इम्यूटेबल है, स्ट्रिंग इम्यूटेबल है, तो ये आपको ध्यान रखना है। Next, Python block begin with the keyword def. जो python का ब्लॉक होता है, उस जो python का नाम है उसके पहले आप लोग डेफ कीवर्ड का यूज़ करते हैं, साथ ही आप लिखते हैं फंक्शन का नाम और लगाते हैं parenthesis. Next, all parameters in the Python language are passed by reference. आपसे पूछ सकता है बाय डिफ़ॉल्ट python लैंग्वेज में जो भी आप आर्गुमेंट पास करते हो, पैरामीटर्स पास करते हो, वो किस तरीके से पास होते हैं, तो आपको आंसर टिक करना है पास्ड बाय रेफरेंस। बेसिकली दो टर्म आते हैं, एक आता है पास बाय वैल्यू, एक होता है पास बाय रेफरेंस। तो जो पास बाय वैल्यू होता है इसमें क्या होगा कि जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी एक कॉपी पास कर दी जाती है। तो उस केस में जब भी उस वैल्यू में कोई चेंजेस किए जाते हैं तो जो मेन ओरिजिनल ऑब्जेक्ट था उसमें चेंजिंग नहीं होती है। बट अगर किसी वैल्यू को आप, किसी आर्गुमेंट को आप रेफरेंस के थ्रू पास कर रहे हैं, यानी कि पास्ड बाय रेफरेंस है, तो उस केस में क्या होगा, जो ऑब्जेक्ट था आपका एक्चुअल ऑब्जेक्ट उसका रेफरेंस पास किया जाता है। देन उस रेफरेंस के थ्रू उस वैल्यू में जो भी चेंजेस किए जाते हैं तो वो एक्चुअल ऑब्जेक्ट में भी चेंज होता है। मैं आपको बताता हूँ एक एग्जाम्पल। मान लीजिए ये क्या है, ये है पास बाय वैल्यू और ये है पास बाय रेफरेंस, ठीक है। आपके पास एक ऑब्जेक्ट था, नाम था सोनू, और इस सोनू के अंदर आपने क्या रख दिया, 15। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि 15 क्या है, तो आप बोलोगे एक वैल्यू है जिसको हम लोग बोलते हैं लिटरल। साथ ही जो सोनू है वो क्या है, वो है वेरिएबल का नाम। तो इस केस में क्या होगा, अगर मैं किसी फंक्शन में इस वैल्यू को पास करता हूँ एज आ आर्गुमेंट, तो उस केस में क्या होगा, अगर मैं पास कर रहा हूँ वैल्यू के थ्रू, तो इस केस में क्या होगा, जो python होगा वो इसकी एक कॉपी क्रिएट करेगा और उस कॉपी को पास करेगा। अगर मैं यहाँ पर कुछ चेंजेस करता हूँ तो इस केस में जो चेंजेस हैं इस कॉपी किए गए वेरिएबल में होंगे, ना कि इस एग्जैक्ट एक्चुअल ऑब्जेक्ट में होगा। बट अगर रेफरेंस के थ्रू आप पैरामीटर पास कर रहे हैं तो उस केस में क्या होगा कि अगर आपने जहां पर उस वैल्यू को पास किया है वहां पर कोई चेंजेस होते हैं तो वो आपके एक्चुअल वैल्यू पर भी अप्लाई होगा, एक्चुअल ऑब्जेक्ट पर भी अप्लाई होगा। Next, required arguments are the argument passed to a function in correct positional order.
रिक्वायर्ड आर्गुमेंट वो होते हैं जिन्हें आपको बिल्कुल एक पोजीशन, एक ऑर्डर में पास करना होता है। Next, the scope of a variable determines the portion of the program where you can access a particular identifier. किसी भी वेरिएबल का स्कोप ये डिफाइन करता है कि पर्टिकुलर आइडेंटिफायर को आप प्रोग्राम में कहाँ पर एक्सेस कर सकते हो और कहाँ पर एक्सेस नहीं कर सकते हो। जो नेम स्पेस होता है वो वेरिएबल नेम यानी कि बोल सकते हो कीज, साथ ही उसके करस्पॉन्डिंग जो ऑब्जेक्ट है उसका एक डिक्शनरी होता है। या हम बोल सकते हैं कि नेम स्पेस में वेरिएबल नेम को उसके जो ऑब्जेक्ट होता है, वैल्यू होती है, उसके साथ में मैप किया जाता है। अगला आता है कि जो आर प्लस मोड है, इसका मतलब ये है कि जो आपने फाइल की है वो रीडिंग और राइटिंग दोनों मोड में अवेलेबल है। The file pointer placed at the beginning of the file. अगर आपने फाइल को आर प्लस मोड में ओपन किया है तो आप उसको रीड कर सकते हो, उसको राइट कर सकते हो। साथ ही जो फाइल पॉइंटर होगा, फाइल ऑब्जेक्ट होगा, file handle file handler handler होगा, वो फाइल के स्टार्टिंग में प्लेस हो जाता है। वहीं अगर आप लोगों को ये चेक करना है कि फाइल को क्लोज़ किया गया है या फिर नहीं, तो आप लिख सकते हो फाइल का हैंडल का नाम डॉट क्लोज्ड। तो अगर ये मेथड आपको देता है ट्रू तो इसका मतलब ये है कि फाइल क्लोज है। अगर आपको मिलता है फॉल्स तो इसका मतलब ये है कि जो वो फाइल थी वो क्लोज नहीं है। अगला आता है लिंकर और लोडर। तो बेसिकली यहाँ पर लिखा गया है लिंकर का काम कंपाइलर से जनरेट ऑब्जेक्ट फाइल को एग्जीक्यूटेबल फाइल में कन्वर्ट करना होता है। कंपाइलर में आउटपुट जनरेट करने यानी कि एग्जीक्यूटेबल फाइल जनरेट करने के लिए लिंकर की ज़रूरत पड़ती है। लोडर का काम एग्जीक्यूटेबल फाइल को रैम में यानी कि मेन मेमोरी में लोड करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इस प्रोसेस में कभी-कभी एरर भी आ सकती है, जिसे हम लोग रन टाइम एरर भी कहते हैं। लोडर भी कंपाइलर में यूज़ होता है। मैं आप लोगों को बिल्कुल सिंपल से शब्दों में बताना चाहता हूँ क्या होता है लिंकर और लोडर का रोल। तो इसको करते हैं वाइट स्क्रीन, ठीक है। ये आपका सोर्स कोड है, क्या है ये? है सोर्स कोड। इस सोर्स कोड को कंपाइलर ने कंपाइल किया, ठीक है। ये कौन बैठा है? यहाँ बैठे हैं भाई साहब कंपाइलर। ये कौन है? ये है कंपाइलर। इस कंपाइलर ने इस सोर्स कोड को कंपाइल किया, देन ऑब्जेक्ट कोड जनरेट हुआ। ये क्या है? ये है ऑब्जेक्ट कोड।
ये क्या है? ये है ऑब्जेक्ट कोड। अब इस ऑब्जेक्ट कोड को एग्जीक्यूट होने के लिए कुछ एक्सटर्नल, कुछ एडिशनल फाइल की रिक्वायरमेंट होती है, तो उन फाइल को लिंक करने का काम कौन करता है? वो आता है लिंकर। तो जो लिंकर होगा इस ऑब्जेक्ट कोड को एक एग्जीक्यूटेबल फाइल बनाने के लिए जिन भी फाइल्स की रिक्वायरमेंट होगी उन एडिशनल फाइल को क्या करेगा, जो भी एक्स्ट्रा फाइल्स हैं उसको इस ऑब्जेक्ट कोड के साथ में लिंक कर देगा। लिंक करने के बाद क्या होगा, बन जाएगी एग्जीक्यूटेबल फाइल। तो ये क्या बन गई है, ये बन गई है ई एक्स ई फाइल। देन इसके बाद अब बारी है लोडर की। अब आएगा लोडर। लोडर क्या करेगा, इस फाइल को मेन मेमोरी में लोड करेगा। तो ये क्या है, ये है लोडर। और लोडर ने क्या किया, इस फाइल को मेन मेमोरी यानी कि रैम में लोड कर दिया। तो यहाँ पे आ जाएगा मेमोरी। तो ये काम होता है लिंकर और लोडर का। बेसिकली लिंकर और लोडर से याद आया कि आपके एग्जाम में पिकलिंग और अनपिकलिंग भी पूछा जा सकता है, तो इसे भी आप तैयार कर लीजिएगा। अगला आता है लैम्डा फंक्शन। तो मैंने आप लोगों को पढ़ा रखा है, इसको आप देख लीजिए अपने हिसाब से, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है, आपसे पूछ सकता है जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि python में फाइल का क्या यूज़ है, फाइल को ओपन करने के लिए कौन-कौन से मोड अवेलेबल हैं, पहला क्वेश्चन ये। दूसरा आपसे पूछ सकता है कि म्यूटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट क्या है, समझाइए। तो इनको भी आप तैयार कर लीजिएगा। तो अगर आप फाइल को आर मोड में ओपन करते हैं तो इसका मतलब ये है कि रो रीड मोड में एग्जिस्टिंग फाइल को ओपन करने के लिए हम लोग आर मोड का यूज़ करते हैं, जो कि डिफ़ॉल्ट होता है। वहीं जो डब्ल्यू है तो राइट मोड में फाइल ओपन करने के लिए, यानी कि नई फाइल बनाएगा, अगर उस नाम से फाइल पहले से ही बनी है तो एग्जिस्टिंग कंटेंट को डिलीट कर देता है। नेक्स्ट ए, अगर आप फाइल को ए मोड में ओपन करते हैं, जिसको हम बोलते हैं अपेंड मोड, तो इसका मतलब ये है कि जो पहले से बनी बनाई फाइल है उसके लास्ट में आप कंटेंट को ऐड करना चाहते हो तो वो आएगा यहाँ पर ए, यानी कि अपेंड मोड। देन आता है आर प्लस, यानी कि पहले से बनी फाइल को आप रीड करना चाहते हो या फिर उसमें राइट करना चाहते हो तो आप ऐसा कर सकते हो आर प्लस मोड के थ्रू। ध्यान दीजिएगा, अगर आपने फाइल को आर प्लस मोड में ओपन किया है तो उस फाइल में जो भी पहले से डेटा है वो डिलीट नहीं होता है। बट अगर आपने फाइल को डब्ल्यू प्लस मोड में ओपन किया है तो इसका मतलब ये है कि आप फाइल को रीड कर सकते हो, राइट कर सकते हो, बट अगर उस नाम से पहले से फाइल बनी हुई है तो उसका डेटा डिलीट हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट ए प्लस मोड, तो पहले से बनी फाइल में रीड और राइट करने के लिए अगर फाइल पहले से बनी होती है तो नया डेटा फाइल के अंत में लिखा जाता है। आता है आरबी और डब्ल्यूबी, तो इसका यूज़ हम लोग बाइनरी फाइल को ओपन करने के लिए करते हैं। आरबी मतलब है कि आपको बाइनरी फाइल में को रीड करना है, अगर बाइनरी फाइल में राइट करना है तो आप लिखते हो डब्ल्यू बी। बेसिकली आप लोगों को L E G B rule, recursion, इन्हें तो कतई मिस नहीं करना है। साथ ही कमांड लाइन आर्गुमेंट, साथ ही जो इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं वो मैंने आप उसकी लिंक मैंने आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप लाइक कर सकते हो, अगर आपके अंदर से आवाज़ आ रही है कि आपको इस वीडियो को लाइक करना चाहिए। कुछ पॉइंट्स हैं, हालांकि मैं आप लोगों के साथ में इन पॉइंट्स को डिस्कस कर चुका हूं, बट एक बार मैं दोबारा से इसे डिस्कस कर लेता हूं कि python फाइल का एक्सटेंशन डॉट पी वाई होता है, वहीं बाइट कोड फाइल का एक्सटेंशन डॉट पी वाई सी होता है। डेटा टाइप कीवर्ड को हम आइडेंटिफायर की तरह यूज़ कर सकते हैं। अगर कोई फंक्शन कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करता है तो वो बाय डिफ़ॉल्ट नन रिटर्न करता है। लिस्ट एक कंपाउंड डेटा टाइप है क्योंकि इसमें आप अलग-अलग डेटा टाइप की वैल्यू को स्टोर कर सकते हो। नेक्स्ट, क्या हम पोजिशनल आर्गुमेंट को किसी भी ऑर्डर में पास कर सकते हैं? तो ऐसा नहीं है, आपको एक ऑर्डर में ही पास करना होता है। अगला आता है, जब कोई फंक्शन एक से अधिक वैल्यू को वापस करता है तो इस केस में वो टपल की फॉर्म में होता है। PyCharm, Atom, Spyder, Visual Code, Anaconda, ये क्या हैं? ये सभी के सभी python आईडीएलई के एग्जाम्पल हैं। अगला जो कंसोल होता है इसे हम लोग command line command line interpreter या फिर सेल भी कहते हैं। नेक्स्ट, जो कॉम्प्लेक्स वैल्यू है उसकी आप टाइप कास्टिंग नहीं कर सकते हो। आपसे पूछेगा एमसीक्यू में कि इनमें से किस डेटा टाइप की वैल्यू को टाइप कास्ट यानी कि टाइप कन्वर्जन पॉसिबल नहीं है, तो आपको पट से टिक कर देना है कॉम्प्लेक्स वैल्यू। नेक्स्ट, ध्यान दीजिएगा, जो कॉम्प्लेक्स वैल्यू होती हैं वो इस फॉर्म में होती हैं, यानी कि कोई वैल्यू ये है, फिर उसके बाद y आप लिख सकते हो और उसके बाद j। जो j है वो कंपलसरी होता है, वहीं जो x और y हैं ये डिजिट्स होते हैं, नंबर्स होते हैं। अगला है कि जो python है इसमें कैर डेटा टाइप एग्जिस्ट नहीं करता है, जो कुछ भी होता है वो एस टी आर इस डेटा टाइप में होता है, यानी कि स्ट्रिंग की फॉर्म में होता है। सिंटैक्स एरर को हम लोग पार्सिंग एरर भी कहते हैं। अगर आपको किसी सीक्वेंस के डेटा को रिपीट करवाना है तो आप एस्टरिस्क का यूज़ कर सकते हो। Int, float, complex, bool, bool, S T R, ये क्या है? ये सभी के सभी फंडामेंटल डेटा टाइप या बोल सकते हो कोर डेटा टाइप हैं। जबकि टपल, लिस्ट, डिक्शनरी ये क्या है? ये बेसिक डेटा स्ट्रक्चर हैं। क्लास भी एक डेटा टाइप ही है।
जो क्लास होती है ये भी एक डेटा टाइप ही है, बट ये एक यूज़र डिफाइंड होता है, यानी कि यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप होता है। नेक्स्ट, स्टेप वैल्यू कभी भी ज़ीरो नहीं होती है। नमपाई एरे में ज़ीरो से डिवाइड करने पर एरर नहीं आता है, बल्कि आपको मिलता है इन्फ। आपसे पूछ सकता है ट्रू फॉल्स में, जब हम नमपाई एरे में किसी भी एलिमेंट को ज़ीरो से डिवाइड करते हैं या फिर एरे में ज़ीरो से डिवाइड करते हैं तो उस केस में एरर आती है, तो आपको आंसर टिक करना है फॉल्स। जो python का कंपाइलर है वो सी लैंग्वेज में लिखा गया है। पीवीएम यानी कि python वर्चुअल मशीन, इसे हम लोग python इंटरप्रेटर भी कहते हैं। जो python प्रॉम्प्ट होता है ये आपका इस ग्रेटर देन सिंबल से शुरू होता है। जो कॉम्प्लेक्स क्लास है वो एक सीक्वेंस नहीं है, यानी कि ग्रुप ऑफ आइटम नहीं है। पैकेज एक नेम स्पेस है जिसमें कई सारे मॉड्यूल हैं, ठीक है। और अगर आपको उस मॉड्यूल में उपस्थित किसी फंक्शन को अपने प्रोग्राम में यूज़ करना है तो उस फंक्शन से संबंधित जो भी मॉड्यूल होता है उसे भी आपको अपने प्रोग्राम में इंपोर्ट करना होगा, ठीक है। python लैंग्वेज केस सेंसिटिव होती है और उप्स के कॉन्सेप्ट को फॉलो करती है। क्या python लैंग्वेज में इंडेंटेशन अनिवार्य है? तो आंसर आएगा जी हाँ, इंडेंट का ही सारा खेला है। Next, Python library Python package का कलेक्शन होता है, यानी कि जो लाइब्रेरी होती हैं उसमें कई सारे पैकेज होते हैं और पैकेज के अंदर मॉड्यूल होते हैं। नेक्स्ट, नमपाई, पांडास, मैटप्लॉटलिब, ये क्या हैं? ये सभी के सभी लाइब्रेरी हैं। OS, sys, random, math, date time, ये क्या हैं? ये सभी के सभी python बिल्ट इन मॉड्यूल हैं। मतलब क्या है? मतलब ये है कि जब भी आप लोग python इंस्टॉल करते हो तो ये बिन बुलाए आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाते हैं, इन्हें अलग से इंस्टॉल नहीं करना होता है। नेक्स्ट, python में क्लास बनाने के लिए आप क्लास कीवर्ड का यूज़ करते हो, फंक्शन को डिफाइन करने के लिए डेफ कीवर्ड का यूज़ करते हो, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। साथ ही मॉड्यूल को इंपोर्ट करने के लिए आप इंपोर्ट कीवर्ड का यूज़ करते हो। python 3 में टोटल 33 कीवर्ड हैं और इनमें से तीन के जो पहले पहला लेटर होता है वो कैपिटल लेटर में होता है। नेक्स्ट, इनिट एक स्पेशल मेथड है या कंस्ट्रक्टर है जो तब ऑटोमेटिकली कॉल होता है जब हम उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, इंस्टेंस बनाते हैं। और सभी क्लास में जो इनिट मेथड है वो ज़रूर से ज़रूर होता है। ऐसे फंक्शन जो इटरेबल आइटम्स के सेट को रिटर्न करता है उसे हम लोग जनरेटर कहते हैं। नेक्स्ट, अगर आपको किसी एरे या स्ट्रिंग को रिवर्स करना है तो आप यहाँ पर इस टाइप से लिखेंगे स्टेटमेंट, यानी कि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर डबल कॉलन और इसके बाद माइनस वन। तो इस केस में क्या होगा, जो सीक्वेंस है वो रिवर्स हो जाएगा। ये मैंने आपको बता ही दिया है।
साथ ही स्टेप बाय स्टेप लिखे गए निर्देशों को हम लोग एल्गोरिदम कहते हैं। वहीं लॉजिक के पिक्टोरियल या बोल सकते हो ग्राफिकल, उसके रिप्रेजेंटेशन को फ्लो चार्ट कहते हैं। किसी भी प्रोग्राम के रन होने की स्टेप सबसे पहले कोडिंग, फिर कंपाइलिंग, फिर लिंकिंग, लोडिंग, फिर उसके बाद एग्जीक्यूशन होता है। List, dictionary, set, byte array, user defined data class, ये क्या होती हैं? म्यूटेबल होती हैं, जबकि टपल, इंट, स्ट्रिंग, फ्लोट, ये क्या हैं? ये इम्यूटेबल डेटा टाइप हैं। नेक्स्ट, एक डेटा टाइप की वैल्यू को दूसरे डेटा टाइप की वैल्यू में कन्वर्ट करना टाइप कास्टिंग कहलाता है, जिसे हम लोग टाइप कन्वर्जन भी कहते हैं। इस पे आपके एग्जाम में शॉर्ट नोट आ सकता है। क्या python में मेन फंक्शन कंपलसरी होता है? तो आंसर है जी नहीं। Next, append, extend, insert function, इन्हीं की हेल्प से आप python एरे में वैल्यू को इंसर्ट कर सकते हो। वहीं वैल्यू को रिमूव करने के लिए आप पॉप और रिमूव इन मेथड का यूज़ कर सकते हो। अगर आपको स्ट्रिंग, लिस्ट या एरे की लेंथ को फाइंड आउट करना है, आपको चेक करना है कि उसमें कितने कैरेक्टर हैं या फिर कितने आइटम्स हैं, तो आप लेन मेथड का यूज़ कर सकते हो। साथ ही आपको कम से कम लिस्ट, टपल और डिक्शनरी, साथ ही फाइल, फाइल हैंडलिंग के जो मेथड होते हैं, कम से कम पाँच पाँच मेथड के बारे में जानकारी होनी चाहिए। साथ ही आपको दिख रहा होगा int, S T R, set, dict, complex, list, hex, ord, ये क्या है? ये सभी के सभी मेथड है जिनका यूज हम लोग टाइप कास्टिंग में करते हैं। ठीक है, इसको आप पढ़ लीजिएगा अपने हिसाब से, मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, तो आपका टाइम वेस्ट हो ये ज़रूरी नहीं है। ठीक है।